किसानों के लिए शुरू की गई एक नई योचना जहां पुरदार मंत्री ने रहवार को कशी अफसमचना खोश यानि कि किसानों के लिए किस तरीके से उनके एक्विप्मेंट को लेकर जो लूर की सुधता है वो जप ऐसानी से मिल सके इसके लिए एक लाग करोड़ रुप Walter के फखनवारी से्की गई एलिए श्र्कार किस तरीके से इसका लाब बेपाएंगी सरकार ने इस स्कूइन को जब लाउंच किया है तो इसका मकसद क्या है और किस तरीके से इसे जमी पर लाउग करेंगी और साथ ही इसके जरीए अडिकल्चर सेक्टर में और किसानों पर क्या फर्क की उम्मीद एकिस तरीके की बद्लाव को नहींद हम कर सकते हैं और इसे समझाने के लिए हमारे साथ पीम बेहत खास मुआ जोड़ रहे हैं हमारे साथ विवेक अगरवाज जी जोईन से कहती हैं Department of Agriculture से आपका बहुत स्वागत है हमारे साथ एक यवाज़ चार साथ हैं वरिश पत्रकार और इटोरियल डिरेक्टर हैं बिजन स्टैंडर से स्वागत है हमारे साथ प्रेमेस वशिष साहब है जो फॉर्मर डेरेक्टर एकिल्चर एकनोमिक इस सेंटर से साथ बहुत स्वागत है कि अगर मैं सबसे पहले इस स्कीम को मोटे तोर पर समझूँ क्या यह स्कीम है क्या इसका दारा है और किस तरीके से मैं कहूं कि किसानों को इससे मदद की उमीद सरकार कर रही है अग्रिकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फंड के अंतरगत एक फाइनाइसिंग फेसिलिटी बनाई गई है जो एक लाख करोड की है जिसका लाँचिंग बाने प्रधान मंत्री जी ने कल किया था इस फेसिलिटी का में मकसद यह है कि जो किसानों की उपज आती है उसके लिए पोस्ट हार्विस्ट मैनेजमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर बने और साथ में किसानों को अपनी प्रॉडक्टिविटी जो स्पेशलाइस्ट प्रॉडक्शन है उसको बढ़ाने के लिए कम्यूनिटी फार्मिंग असेट्स के लिए फंडिंग अवेलिबल हो यह फंडिंग ऐसे प्रॉडक्श के लिए अवेलिबल है जिनका कोई यूजर चार्ज है और जिसका कोई पेबैक है ताकि अगर लोन से यह पैसा लिया जाए तो उसको चुकाने की विवस्ता भी हो पाए इस योजना में जो मेंन फीचर है वो यह है कि इसमें 3% ब्याज की छूट मिलेगी अगर लोन लिया जाता है और साथ में जो भी लोन लेने वाली संस्था है उसको 2 करूड तक के रिन के ओपर बैंक की गैरेंटी केंदर सरकार द्वारा दी जाएगी इस तरह से नोल लेना असान है और जो इंफ्रास्ट्रक्ट्टर बनेगा जो कि उसकी कॉस्ट ऑफ कैपिटल कम होगी तो उसका जो कॉस्ट टू फार्मर है जो उसके सर्विस चार्ज है वो भी कम होगी इस योजना में जो हितगराही है जो इसको ले सकते हैं उसमें primary agriculture cooperative societies है जो किसानों का ही संगठन होता है किसानों के self-help groups है किसानों के joint liability groups है जो marketing societies है जो विभिनिक शेत्रों में काम करती है multiple purpose cooperative societies है या जो नीजी निवेशक है खासकर अगर किसान खुद अपने farm गेट पे या कुछ अन्य किसानों के साथ मिलके इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, तो उद्धुमी के रूप में वे भी इसमें सम्हुलित हो सकते हैं, और इसके अलावा जो एग्रिकल्चर के एक शेत्र में टेक्नॉलजी और अन्य क्शेत्रों के स्टार्ट अप हैं, वो भी इस योजना में सम्हुलित हो सकते हैं, इसके लिए वो जो स्पार्ट अंड प्रिसीशन फार्मिंग है, उसके लिए अगर वो इनिशेटिव लेते हैं, उसकी फंडिंग हो सकती है, स्टार्ट अप्स को वेंचर डेट की आवश्रता होती है, उसकी फंडिंग हो सकती है, स्कीम में भी उस योजना के लाब मिल सकता है जैसे साथ ही स्कीम के नभाड ने अपने एक योजना शुरू जिसमें उन्होंने कहा कि हम जो प्राइमरी अग्रिकल्टर कॉप्टी सुसाइटीज है उनको तीन परसेंट रीफिनांस पे अमरी उप्लब कराएंगे एक परसेंट का स्प्रेट जो डिस्टिक कॉप्टि बैंक है वो लेंगे तो चार परसेंट ब्याज पे जो वो राशी देंगे उसके उपर तीन परसेंट का इंट्रस सब्सेडी इस योजना से मिल जाएगा जो अग्रिकल्टर इंफ्रस्ट्रक्टर फंड योजना है तो वास्तव में ज फंड की शुरुआत की उसके साथ ही करीब 2,282 प्राइमरी अग्रिकल्चर कॉप्टि ससाइटीज को देश भर में 1128 क्रोन उपे के रिंट स्विक्रिक हुए इससे उनने मंडार ग्रह बनाने का तै किया, उनने मौडरन रेहाउसिंग के इलावा सूचना केंडर, E-Marketing Point, ऐ ऐसी सुविधाएं जिससे किसानों को नाकेवल Post-Service Management Infrastructure मिल सके, बलकि मार्केटिंग की सुविधाएं भी मिल सके, इससे वो डिस्ट्रेस में जो किसान सेल करता है, क्योंकि जर उसको पैसे की आवशक्ता है, वो इंतजार नहीं कर पाता, उसको जाके अपनी फसल भेजनी पढ़ती है, जो है कम दाम पे बिखे, वो आवशक्ता ना हो, किसान फसल को होल्ड कर सके, किसान फसल की सौर्टिंग ग्रेडिंग कराके उसकी कीमत में बढ़ातरी कर सके, और जो बेस्ट प्राइस किसान को मिल सकती है, उस पे वो बेच सके, यह सब तरह की जो कारवाई है वो इस फंट के अंदेद आ पाएगा. जो जब रिन लेते हैं, तो बैंक आपसे सिक्योरिटी मानता है, वो क्लेटरल सिक्योरिटी मानता है, इस योजना में दो करोड के तक के रिन के ऊपर बैंक क्लेटरल सिक्योरिटी नहीं मान सकता है, बैंक की जो सिक्योरिटी की गारंटी है, वो क्रेडिट गारंटी ट्रस् है वो भारत सर्कार की योजना से आएगी तो इसका मतलब यह है कि जो लोन लेगा उसको किसी परकार की अपनी भूमी को या अपनी किसी और असेट को गिर्वी रखने की आफशक्ता नहीं होगी सिक्यॉरिटी भारत सर्कार के द्वारा दे जाएगी और इस स्कीम का जो दायर है वो यह कि target हमें दिया गया है कि हमें चार साल में यह financing पहुंचानी है पहला साल जो अबि करण टियर है उस में दस अजार कुर्ड की रोड़ तक की फिवानैंसिंग में करना है, आगले 3 सालों में सब्सुद ही जब लोन्स हब्लीत हो जाएगा उसके साथ साल तक यह सबसुदिध की सबषीमित है किoses इने थो करूर तक और और शुख रिं assunto॑ प्रशेसरा क्योंकि आपका एक लंबान दो रहा है अधिकल चेस्ट को लेकर और इस तरीके की नीड है और मौझूदा जो दोर है इसमें किसान को क्या चाहिए इस स्कीम का जो दायरा है और जो टार्गेट मैं कहूं सेट किया गया है इसे कैसे देखते हैं और कितनी लाबकार ही नजर आती है स्कीम उनके सानों के लिए जो कि कोस्ट हार्विटी हारस्टिंग के लिहाज से बहुत ही क्रूशल कहे जाते हैं अभी भाराजवास साब ने बहुत फी एक्सेलेंट डिवेमें समराइज किया ये तो मैं इसमें ये थोड़ा जोड़ना चाहूंगा कि ओवर फिलोसफी स्टार्ट हुआ था कि फार्मर्स का इंकम डबल करना है और उसके लिए क्या क्या कॉम्पलिमेंटरी चीजें चाहिए तो फैले तो सरकार ने अलरीडी कुछ स्टैप्स लिये हैं जो रिफॉर्म किये हैं जैसे एपी एमसी वाला किया है वन नेशन वन मंडिका क किया है और स्टोरेज फिसलिटीज की बात की है और एसेंशिल कमोरिटीज एक्ट में सुदार और अगरा किया है तो इसको इस फिलोसफी के अंदर देखते हुए ये बहुत आवश्यक हो गया था कि जो नेक्स टैप हो वो इन्वेस्मेंट से रिलिटिट हो और सेकिंड है क कि वो किसी इंस्टिटूशन से जुड़ा हुआ होगा तो लाइक एफपियोज हैं कॉपरिटिब सोसाइटीज हैं जोइंट लाइविरिटी ग्रूप्स हैं जाकि गरदार सबने बताया ये इन्स्टिटूशन से जुड़ने के बाद उसकी एक स्ट्रेंग्ट आती है उसको मानिय प्रदान मंतरी ने कर लाइच किया है कि इसमें जो लोन चाहिए चाहे वो इन्डिविजल फार्मर को चाहिए या टेकनलोजी ग्रूप को चाहिए ना एक ये बहुत ही इंपॉर्टन पहलू है कि इन्डिविजल स्टार्ट अगर हैं उनके पास टेकनलोजिकल एक एक इन्डिविजल फार्मर से केंद्रत नहीं हैं तो मैं उसको रिपीट करूँगा इन्स्टिउशन से फार्मर को जोड़ना उसमें टेकनलोजिकल इंप्रूब्मेंट के लिए एक दायरा बनाना और जो एग्री प्रेनोर्स हैं उनके लिए एक सिस्टम को ओपन अप करना मेरे हिसाब से ये बहुत ही एहम स्टैप लिया गया है अब जैसा कि अल्रेडी एक्स्प्लें किया कि ये सारा लोन उनको मिलेगा सबसिडाइज रेट पे मिलेगा दो करोड तक का उसमें उनको कोई गैरेंटी अपनी नहीं देनी होगी तो ये बड़े महुंदे हैं जिसको आप एक एक टर्मिलोजी में कह सकते हैं रिस्क शेरिंग थें तो बैसिकली आप रिस्क रिड्यूस कर रहे हैं इंस्टिउशन्स का और इंडिविजिट फार्मर का और एग्रिपनियोर्स का त्रू सब्वेंशन ओफ इंट्रेस्ट जो त्री परसेंट आप कर रहे हैं और छोटे छोटे प्रोजेक्ट फानेशली वाइबल नहीं हो पाते हैं तो उनको आपने एक गैरंटी के तहत दिया उनको गिर्वी नहीं रखना है अपने एसेट्स उनको इंट्रेस्स सब्मेंशन मिल रहा है उनको टेक्नोलोजिकल सपोर्ट मिल रहा है और ये जो इंफ्रास इस पूरे के पूरे अगर मैं स्कीम को गलत नहीं समझ रहा हूं तो उस कैटल इंवस्ट्मेंट के लिए लोगों को इंडिवीजर लेवर पर या ग्रुप्स को प्रोट्साहिद करना और जो रिस्क फैक्टर था उसको सरकार अपने पाले पे खड़ा करके या अपने पास ले करके लोगों को आगे लाना चाहती है किस तरीके से यह बदलाओ बड़ाओ मताओं कि अग्रिकेशर से जो ज्यादातर नीतियां हमारी अग्रिकल्चर के उपर आई हैं वो नीतियां ज्यादातर क्रिशी खेत्रे में जो प्रोड़क्शन में जो ज़रूरते थी उसके उपर केंडिर थी मुझे लग रहा है कि यह जो जो अभी जो स्कीम जो चानल किया गया है वो फोकस जो है वो हार्वेस्टिंग के बाद किसान उस अपने फसल को क्या करेगा उसके उपर जाड़ा फोकस देने का एक पॉलिसी का एक शिफ्ट है वो मैं मानता हूं कि बहुत जरूरी शिफ्ट ह मार्किट में जाता है किस तरह से वो अपनी रिकावरी करता है उसके उपर अभी तक उतना फोकस नहीं था मुझे लग रा है कि इस स्कीम से के जरिये से, स्टार्ट अप के जरिये से, मार्केट के साथ लिंकेज करने से, मैं समस्ता हूं कि जो पोस्ट हार्वेस्टिंग प्रॉब्लेंस होती है, पार्वेस्ट की उसको ऊपर काफी फोकस दिया जा रहा है, पोस्ट हार्वेस्टिंग की जो फिनैंसिंग रिक्वार्मे अगर आप GDP में इन्वेस्टमेंट का शेर देखते हैं वो करीबन 11 प्रतिशत होता है वो आकर कम होकर 7 प्रतिशत से कम आ चुका है और हम जब तक क्रिशी की पूरी एक सामगरिक एक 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 उन्नती हम नहीं देखेंगे जब तक हम ये इन्वेस्टमेंट रेट को बढ़ा सके किसी में जिसे की जो करिशक जो है जो किसान जो है वो ना कि वो सरफ फसल अउगाए पर फसल को उगाने के बाद वो किस दर से वेर हा। के फैसिलिटी से, फैनांसिंग की फैसिलिटी से, आपना जो फश्ट जो है, वो मार्केट में बेच सके और अपनी आमदनी कुरी कर सके. मारा फाइनल अंतिन पॉइंट इस चरण में यह होगा कि यह जो स्कीम जो लाया गया है, इसकी सफलता काफी तौर से, मैं समस्ता हूँ जो तीन जो नीतियां अगी बदली गई थी, वो है आपके असेशिल कॉमोडिटीज आक्ट, दूसरा है कॉन्ट्रेक्ट फार्मिंग और लाय जो तौर से, मैं यह जो नीतियों की पॉलिसी की जो जो एमेंडमेंट की गई थी, उसकी सफलता इसके साथ जुड़ी हुई है, तो हमें यह आपके जो नीतियों के इनांस के आगया, उसको हमें एक एक सामगरी एक इंटिगरेट अप्रोच में देखना पड़ेगा, क किस तरह से क्रिशी की खेत्र में, हम ना ही क्रिशी के पहले पी-एम किसान से हम किसान को पैसा दे रहे हैं कि जिससे के भई, वो अपना पैसा जो बो सके, पर ये भी हम देख रहे हैं शायद कि किस तरह से वो किसान फसल उप जाने के बाद, वो किस तरह से उसकी सफल मार्क कर सके मैं समस्ता हूं कि एक एक सर्कल था वो शायद ये सर्कल अभी पूरा होने की तरफ जा रहा है अवे जी बहुत मैंको दिखता है क्योंकि इससे पहले जो सरकार की नीतिया रही और उन्हें दश्कों तक फोकुस किया है प्रोडक्शन को बढ़ाने को लेकर हाल कि कुछ किसानों की आयको दोगना करने या उनकी आयको बढ़ाने को लेकर इस नई स्कीम के साथ कुछ specific sector आप लोगोंने चूज किये जहाँ पर जाबा फोकुस रहने वाला कुछ state आप लोगोंने चूज किये हैं और दूसरा कि किस तरीके से state इसमें सहयोग करेंगी और इसको जमी पर implement करेंगे क्योंकि बहुत साजी स्कीम सब जब देखते हैं किसानों पे लिए आई implementation की लेवर पर काफी चुनौतिया रही है बिल्कुत सही कह रहे हैं आप जो स्कीम का में मकसद है जो मेरे से पहले जो स्पीकर्स बोले उन्होंने भी बहुत सही मैनेजमेंट और उनकी मार्केटिंग अगर अच्छी होगी तो किसान को अच्छे दा मिलेगे इसी को देखते हुए हमने जो focus areas रखे हैं उसमें हमने एक तो यह कहा है कि हर जगहां पे जो clusters of crops हैं उन पे हम concentrate करेंगे हम identify करेंगे कि उन clusters में gaps कहां है अगर कहीं केले की खेती होती है तो वहां पे राइपनिंग chambers की जुरत है अगर कहीं citrus की खेती है कीनू है संत्रा है ऐसी जो फसले हैं वहां पे waxing plants की अगर आफशकता है अगर नॉर्मल हमारी grains हो रहे हैं वहां पे अगर हमें food storage की आफशकता है तो scientific storage और silos की आफशकता की पूरती हो अगर fruits and vegetables हो रहे हैं और cold chain की आफशकता है कई भी supply बहुत हो जाती है crop cd market में आ जाती है और कभी कमी हो जाती है क्यूंकि हमारे पास पर्याप storage की विवस्ता नहीं है हमारे पास irradiation units नहीं है पर्याप संक्या में इससे हम crops को बचा पाएं उनकी phytosanitary norms को maintain कर पाएं जहां पर उनकी आवशकता है वो infrastructure आए और खासकर ऐसा infrastructure आए जिससे भारत की बड़ी markets है जो niche markets है जहां पर अच्छी कीमत crops की मिल सकती है वो accessible हो विदेशों की वो markets जिनको हम अभी access नहीं कर पा रहे है क्यूंकि हमारा post harvest management अच्छा नहीं है इरिडेशन करके हम phytosanitary norms maintain कर सके और उन markets को भी हम access कर सके वो infrastructure भी इसमें identify करके आएगा और जहां तक राज्यों का प्रश्ण है तो implementation आम है वो राज्य सरकारे ही रहेगी तो राज्य स्टर पर एक state level monitoring committee बनाई गई है जिसके मुख्य सचिव राज्य के अध्यक्ष है उसी जिला कलेक्टर वहां के अध्यक्ष है और जो district manager है नबाड के वो committee के सदस्य है और उनके साथ lead bank manager जो banks के है वो इसके सदस्य है और बाकी अधिकारी जो जिला सरके है उनका काम यह है कि वो cluster identify करें और ऐसे areas को identify करें जहां gaps है जिनको पूर्थी करने से हमारा जो मकसद है वो और वो करेंगे अपनी कारवाई monitoring करेंगे promotion करेंगे इसकी बट इसका implementation बहुत आसान रखा है हमने एक portal बनाया है agree infra.dac.gov.in है इस portal में जो beneficiary है वो सीधा आवेधन कर सकता है तो अगर मैं कोई loan लेना चाहता हूं तो मैं उस portal पर जाओंगा हमने participating जो banks हैं उनके साथ MOU किये और lending rate को सीमित कर दिया है तो bank ऐसा नहीं कि जो मर्जी lending rate लगा ले हमने जो MCLR है उससे एक परसेंट से ज्यादा की उपर सीमा लगा रख लिए जैसे अभी state bank of India का MCLR करीब 6.9% है या 6.9% से भी कम है तो वो 7.9 या 7.7% से ज्यादा जो भी 1% above MCLR है उससे ज्यादा rate of interest पे रिन नहीं दे सकते हैं उसका मतला अगर साड़े साथ या पौने 8% पे रिन मिल रहा है और उसके ओपर 3% की ब्याट subsidy भी मिल रही है तो जो हितगराही है वो देख पाएगा कि मैं किस bank को apply करूं कौन सी branch मेरे पास बज़्दीख है उस bank का जो maximum rate of interest क्या है मुझे उस bank में apply क करने से जो 3% interest subsidy मिलनी है उससे मेरे को कितना rate of interest देना पड़ेगा मुझे कितना moratorium period चाहिए वो सब निरने वो करके अपनी application दे सकता है DPR upload कर सकता है और बैंकों के साथ जो हमने agreement किया है उनके साथ निरधारित किया है कि वो साथ दिन के अंदर वो अपना फैसला बताएंग Department of Financial Services को भी सूचना मिलेगी अबाड को भी सूचना मिलेगी तो सभी संस्था यह देख पाएंगी कि कहां पे हमें interference की जूरत है और कहां पे हमें देने के आशकता है इसी प्रकार अगर district level monitoring committee कुछ projects को चैनित करती है प्रमोट करती है तो वो भी portal पे apply करा सकते है जो नबाड का setup है जिसमें उन्होंने refinance की facility generate की है और जिसके अंतरगत primary agriculture coffee societies को रिन दिये जा रहे है उनको हमने connect portal से कर दिये नबाड उनको sanction कर रहा है और portal पे उनकी information आ रही है जिसे हम जैसे ही disbursement होगा वैसे ही subsidy जो हमारा public fund management system है PFMS का system है उसके थो directly जो beneficiary है उसके account में credit कर देगे त ताकि उसका जो रिन की subsidy है वो तुरंत उसके account में reflect हो जाए तो इसको बहुत qualified और अच्छे तरीके से हमने कोशिश की है implementation हो और बहुत तेजी से implementation है वाशित साब क्योंकि इससे पहले कई बार जिसकीम साइंस में एक जो मैं कहूं कि सीमान किसान या फिर जो ऐसे किसान इनक का फादा वो लोग ले लेते हैं इस स्कीम के जरिये शायद वो दूरी मिठती नजर आएगी और जो innovation है या जो मैं कहूं कि जवसाए की तरफ बढ़ना चाहे कि तुड़ा सा रिस्क जिसके अंडर capacity है वो इसका लाव ले सकता है और इससे सभी किसान जो है उसके दारे में जरा है ने जी आपने ठीक कहा कि अभी तक जो शेर marginal farmers का total credit में है वो काफी कम था और ये एक platform है कि जो बहुत ही transparent है कि जब भी उन्होंने अभी सर ने explain किया कि जो real time monitoring होगी इसकी वो बड़े ही transparent way में होगी तो दो चीजे इसमें एहम है कि एक छोटा farmer भी अपने को किसी institution से जोड सकता है provision उसके जोडने से उसको access to technology मिलेगी और सबसे बड़ी चीज है जो आप एक sentence में summarize करते हैं access to information and knowledge वो बहुत बड़ी चीज है उसको पता लगेगा मुझे कहां जाना है किस से मुझे contact करना है किस संस्था के साथ जोडना है कहां से loan लेना है तो उसको technology भी इन्फरमेशन भी मिलेगी और अपने market का एक बड़ा उसको knowledge होगी और second point interesting चीज यह है कि जो मैं अभी देख रहा था कल के literature में कि inti scheme को बाकी sector से integrate किया गया है तो चाहे वो beekeeping है या fisheries है या you know like perishable commodities की problem है जो सबसे बड़ी problem horticulture products में आती है जो perishable goods से है उस में भी एक छोटा farmer अपने को link कर सकता है तो ये सबसे बड़ा एक मुद्दा है transparent way में जो किया जा रहा है real time monitoring की जा रही है और जैसे भी बताया है सर ने कि सारी चीज़ें portal करें वो अपने को उन चीज़ों से जोड़ सकता है एक चीज़ मैं एक मिनिट में अभी सिवाप करना चाहूँगा कि अभी तक ज़्यादातर focus रहा है domestic market पर इसमें एक बड़ी important चीज़ जो इस skip में राई गई है कि हमको international global level पर competitive होना है तो आपके लिए एक बहुत बड़ा challenge है और competitive आप तब तक नहीं हो सकते जब तक आप global norms को पास नहीं करेंगे और जब तक आप नई technology नहीं लाएंगे cost reduction नहीं करेंगे तो आपको एक challenge दिया जा रहा है हमारे agrepreneurs को और technology experts को और जो farmer से जुड़े होंगे कि आप global level पर competitive होना है especially जैसे organic products हैं और fortified you know food fortification of food ये areas ऐसे हैं जहां पर हमको एक बड़ा lead मिलेगा और institution के जरीए वो छोटे छोटे फार्मर भी इससे जुड़ सकते हैं तो मैं सोचता हूँ कि एक trade aspect को जो link किया है ये एक बड़ा important point है इसमें बड़ाचार सर आक्री मैं छोड़ा से comment में चाहूँगा कि किसान मेहनत करना जानता है और उसने production को बढ़ा कर भी दिखाया लेकिन व्यवसाई बनने के लिए थोड़ा सा उससे हुनर चाहिए होगा और इस schemes के जरीए technical support जो है उसकी जरुद शायद अब पढ़ेगी फीच अगर देखिए अगर farmers की income आपको double ही करना है तो मैं समझता हूँ कि इस वकत जो farmers की over dependence on land वो हमें घटानी होगी इस वकत अगर आप देखते हैं कि हमारे देश में करीबन 42 प्रतिशत हमारे पूरी employment की जनसंक्या जो है employed वो क्रिशी की उपर निरवर्शील है आलाकि वो हमा कि क्रिशी की जो उत्पादगता बड़े और income बड़े मैं समझता हूँ कि जो employment load जो है वो घटाना होगा और वो तभी घटेगा जब हम यह जो post harvest facilities में जाकर उसको investment बढ़ाकर उनकी marketability को बढ़ाएंगे और उनको non wheat और non rice categories में crop को उगाने की और भी incentivize करेंगे क्योंकि जो काफी जो contract farming से अगर आप और भी जो different crops है उसमें आप diversification में काफी encouragement मिलेगा मैं समझता हूँ यह सारी जो scheme जो है यह एक तरफ से encourage करेगी हमारी क्रिशी को और भी समर्थ होने के लिए क्योंकि जो खड़िए क्योंकि जो बढ़ाएंगे झाल झाल